तो चलो साथियों, आज हम देखते हैं how to make one ppm solution. तो वन ppm solution बनाने से पहले हमको कुछ बात ध्यान में रखनी पड़ेगी कि ppm होता क्या है। ppm होता है parts per million, मीन्स कितने पार्ट्स ऑफ सॉल्यूट एक मिलियन मतलब दस लाख सॉल्यूशन में प्रेजेंट हैं, उसी को बोलते हैं parts per million. ओके, इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। डेफिनेशन क्या कहती है कि number of parts of solute, number of parts of solute present in millions part of solution, मतलब सॉल्यूट के कितने पार्ट्स सॉल्यूशन के दस लाख पार्ट्स में डिसॉल्व हैं, है ना। मिलियंस का मतलब होता है दस की पावर सिक्स, मतलब टेन लाख, टेन लैक्स। ओके, अब ये जो होता है वो हमारा मिलियंस का मतलब समझ गए। अब देखिएगा इसका हम फॉर्मूला देख लेते हैं। फॉर्मूला क्या है कि number of ppm, number of ppm is equal to mass of solute in gram, mass of solute in gram upon mass of solution in gram, okay, into ten की पावर सिक्स, टेन की पावर क्या होगी सिक्स। तो ये हमारा फॉर्मूला रहेगा। इसके बाद देखिएगा फिर जो है, अब देखिएगा हम पहले हम बता ये जान लेते हैं कि वन ppm solution का मतलब क्या होता है। देखिएगा जो हमारा वन ppm, हमने इस फॉर्मूले में वैल्यू पुट करेंगे। अगर हमको वन ppm का सॉल्यूशन बनाना है तो यहाँ वन ppm लिख दिया, number of ppm one ppm, है ना। और दूसरा हमने क्या लिख दिया, मास ऑफ सॉल्यूट, जो हमको नहीं पता है कितना लेना है, लेकिन हमको पता है मास ऑफ सॉल्यूशन कितना चाहिए हमको, एक हज़ार ग्राम में हमको बनाना है, है ना। हम क्या ले रहे हैं, सॉल्यूशन क्या ले रहे हैं, वाटर, ओके, वाटर ले रहे हैं सॉल्यूशन। तो इसका एक हज़ार ग्राम हमको लेना है ना। क्यों लेना है, क्योंकि हमको एक हज़ार ग्राम में वन ppm बनाना है, ओके, इसलिए हमने एक हज़ार लिया, ठीक है, इंटू टेन की पावर सिक्स। अब क्या होता है, हमने लिखा इसको अरेंजमेंट कर लेंगे, मास ऑफ सॉल्यूशन को इधर ले आएंगे, बाकी इसको अरेंजमेंट कर लेंगे, तो हमारा ये इस तरह से अरेंज हो जाएगा, ठीक है। One P P M into one thousand gram upon one ten की पावर सिक्स मस्ट मीन्स टेन लैक्स, ओके। तो इसको जब हम कैलकुलेट करते हैं तो हमारा वन एम जी आता है। क्या होता है, वन एम जी आता है सॉल्यूट। तो सॉल्यूट की क्वांटिटी हमारी वन एम जी आई। इसका मतलब क्या हुआ कि हमारी जो, इसका मतलब हुआ कि हमको लेना है क्या, वन एम जी ऑफ सॉल्यूट लेना है, वन एम जी सॉल्यूट लेना है, उसको डिसॉल्व करना है वन लीटर, मतलब एक हज़ार एम एल, या फिर जो हमने लिया था वाटर, कितना लिया था, एक हज़ार ग्राम ऑफ सॉल्वेंट, है ना। जो हमने वाटर क्या लिया है, सॉल्वेंट, उसमें हमको डिसॉल्व करना है और मेक बनाना क्या है, फॉर वन ppm solution, है ना। तो जब हमको वन ppm solution बनाना है तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक एम जी ड्रग लेंगे और उसको एक हज़ार एम एल वाटर में, या दूसरी भाषा में कहें तो एक हज़ार ग्राम वाटर में डिसॉल्व कर लेंगे, तो हमारा क्या बन जाएगा, वन ppm solution बन जाएगा। तो अब यहाँ से हमको याद रखना है कि वन ppm का मतलब होता है वन एम जी सॉल्यूट जो कि डिसॉल्व होता है वन लीटर ऑफ सॉल्वेंट में, ओके। तो इस प्रकार से हमने क्या बना लिया, वन ppm solution बना लिया, ठीक है। अब देखते हैं हम कि हम इसका टेन ppm solution कैसे बनाएंगे और भी ppm solution कैसे बनाएंगे। देखिएगा सबसे पहले हमने वन ppm बना लिया।
चलिए साथियों, तो हम बनाना चाहते हैं how to make 10 ppm solution. Okay, तो 10 ppm solution कैसे बनाएंगे? तो जैसा कि हमने पता है कि 1 ppm का मतलब होता है कि 1 mg जो है हमारी ड्रग या सॉल्यूट, सॉल्यूट जो कि डिजोल्व होता है 1 लीटर सॉल्यूशन में, है ना, या सॉल्वेंट में, है ना, सॉल्वेंट के अंदर। तो हमको इसका मतलब होता है 1 mg लेना है, अ, सॉल्यूट का और 1 लीटर में डिजोल्व कर देना, ये हमारा 1 ppm है। तो यदि हम उसको क्या करना है, 10 ppm बनाना है, तो 10 ppm हमको बनाएंगे तो हम क्या ले लेंगे, 10 mg ड्रग ले लेंगे। कितनी ड्रग ले लेंगे, 10 mg सॉल्यूट लेंगे, ड्रग बोलो या सॉल्यूट बोलो, जिसको हम डिजोल्व कर लेंगे 1 लीटर सॉल्वेंट में। ओके, तो ये हमारा बन जाएगा 10 ppm का सॉल्यूशन। ओके, तो अब देखिएगा, ये तो हमने बना लिया 10 ppm का, मान लीजिए और भी अपन को बनाना है 3 ppm, 5 ppm का, तो उसी प्रकार से यदि 5 ppm का हमको बनाना है तो हम 5 mg ड्रग लेंगे या मतलब सॉल्यूट लेंगे और उसको डिसॉल्व कर लेंगे 1 लीटर सॉल्वेंट में। ठीक है, तो इस प्रकार से हमने क्या बना लेते हैं, आ, हम 10 ppm, 1 ppm का सॉल्यूशन हम बना सकते हैं इजीली। हमको बस ये पता है, इसको याद रखिए कि 1 ppm का मतलब होता है 1 mg ड्रग 1 लीटर में। ओके, इस प्रकार से हम बना सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं how to make 5 ppm solution, how to make 5 ppm solution in 100 ml from 10 ppm solution. तो हमने क्या बोला, ये जो हमारा 10 ppm solution है इसको बोलते हैं हम स्टॉक, है ना। इसमें से हमको क्या बनाना है, 5 ppm solution बनाना है। हमको बनाना है 5 ppm का सॉल्यूशन बनाना है, वो भी 100 ml के अंदर। ठीक है, तो हम ये कैसे बनाएंगे, तो चलिए देखते हैं। इसके लिए एक फॉर्मूला हमको, अ, यूज करना पड़ेगा। वो फॉर्मूला है आपका C one V one is equal to C two V two, है ना। अब ये फॉर्मूला क्या होता है, ये होता है एक तरफ क्या होता है नॉन कंसंट्रेशन होती है, है ना, एक तरफ क्या होती है अननोन होती है, है ना। तो यहाँ पर क्या होती है, नॉन कंसंट्रेशन से अननोन कंसंट्रेशन, मतलब ये सी फॉर क्या है कंसंट्रेशन, है ना, और बी फॉर क्या है वॉल्यूम है। ठीक है, तो ये जो होती है नॉन, ये चीजें हैं नॉन कंसंट्रेशन नॉन वॉल्यूम से लेके अननोन चीजें हम निकालना। तो कैसे निकालेंगे देखिएगा, अब हम यहाँ पर फॉर्मूले में पुट करेंगे तो हमको क्या पता है, हमको पता है कि 10 ppm के सॉल्यूशन से हमको बनाना है। तो सबसे पहले हम लिख लेंगे 10 ppm, okay, is equal into V one, है ना। सी वन की जगह हमने लिख लिया 10 ppm, okay, B one, B one का हमको पता नहीं है कि 10 ppm solution है वो कितने में है, है ना। ये जो होता है हमको पता करना होता है। <clears throat> अब देखिएगा, ठीक है, सी टू, सी टू का मतलब है जितना आपको बनाना है। देखिएगा एक चीज और बताते हैं, ये जो है बना है, ये है बनाना है, ठीक है, तो ये बना है और बनाना है, तो ये जो पहले से रखा हुआ है और उसमें से हमको इतना बनाना है, तो कितना आपको बनाना है, हमको बनाना है 5 ppm का सॉल्यूशन बनाना है। कितने के अंदर बनाना है, कितने के अंदर बनाना है, 100 एम एल के अंदर बनाना है, तो 100 एम एल के अंदर बनाना है, ये ले लिया। अब हमको ये क्या है, बी वन क्या है, ये है देखिएगा 10 ppm का सॉल्यूशन है, वो जो सॉल्यूशन है वो stock solution है, वो क्या है, stock solution है 10 ppm का। तो उसमें से हम कितना वॉल्यूम लें, ये क्या है वॉल्यूम बी वन, कितना वॉल्यूम लें कि ये 10 में से 5 ppm का सॉल्यूशन बन जाए हमारा, ओके, 100 एम एल के अंदर। तो वही हमको बी वन ज्ञात करना होता है। तो हम इसको अरेंज कर लेंगे, B one is equal to five P P M into hundred M L upon में चला जाएगा टेन ppm, तो ये ppm से ppm कट जाएगा और आपका टेन से एक जीरो कट जाएगी, तो आपका क्या बन जाएगा वी वन आपका हो जाएगा फिफ्टी एम एल। तो इसका मतलब क्या हुआ, सॉरी यहाँ पर दिख नहीं रहा आपको, इसका मतलब देखिएगा ये जो होगा आपका आएगा fifty M L, okay. Fifty M L का मतलब हुआ कि इस स्टॉक में से हमको टेक कितना लेना है, फिफ्टी एम एल लेना है, फिफ्टी एम एल लेना है और इसके बाद हमने क्या करना है, दूसरे आपने इसमें डिजोल्व कर देना है और वॉल्यूम क्या कर देना है, वॉल्यूम मेकअप कर देना है, मेकअप कर देना है। कितना वॉल्यूम मेकअप कर देना है, अप टू हंड्रेड एम एल, क्योंकि इसका सॉल्यूशन हमको कितना बनाना है, हंड्रेड एम एल में बनाना है। तो क्या करना है, इसका जो स्टॉक है हमारा, इसको बोलते हैं स्टॉक, जो स्टॉक था वो टेन ppm का था, उसमें से हमने पचास एम एल लेना है और उसको हंड्रेड एम एल तक सॉल्वेंट के अंदर वॉल्यूम मेकअप कर देना है, है ना। मान लीजिए हमारा सॉल्वेंट हमारा था वाटर, है ना, तो इसमें भी हमको वाटर ही ऐड कर लेना है, ठीक है। वाटर कितना ऐड करना है, अप टू हंड्रेड एम एल, मतलब पचास एम एल तो हमारा पहला सॉल्यूशन हो गया और पचास एम एल और अगर हम वाटर ले लेते हैं इसमें तो हमारा क्या बन जाता है, हंड्रेड एम एल का आपका पूरा सॉल्यूशन बन जाएगा, जिसमें कि हमारा कंसंट्रेशन कितना रहेगा, पचास सॉरी पाँच ppm का सॉल्यूशन हमको बन जाएगा, ओके, पाँच ppm का सॉल्यूशन हमको बन जाएगा। तो इस प्रकार से हमने बना लिया कि डाइल्यूशन करके, हमने क्या बना लिया, डाइल्यूशन करके बना लिया पाँच ppm का सॉल्यूशन फ्रॉम टेन ppm का। इसी प्रकार से आप इस फॉर्मूले का यूज करके आप किसी भी बड़ी कंसंट्रेशन को कम कंसंट्रेशन में चेंज कर सकते हैं, ओके। तो आई होप आपको ये चीज़ें हमकी पसंद आई हों। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।